आमिर खान की 1000 करोड़ी महाभारत, इस टॉप एक्ट्रेस की हो सकती है एंट्री। अफवाहों की माने तो आमिर खान अपनी 1000 करोड़ी ड्रीम प्रोजेक्ट महाभारत में दीपिका पादुकोण को लेना चाहते हैं। आमिर चाहते हैं कि दीपिका द्रौपदी का किरदार निभाए, लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि क्या दीपिका इस फिल्म के लिए हामी भरती हैं या नहीं, क्योंकि उनकी पिछली फिल्म पद्मावत भी इतिहास पर आधारित थी, लेकिन कंट्रोवर्सी का हिस्सा बन गई। शायद दीपिका अब किसी ऐसी फिल्म का हिस्सा न बनना चाहे जो विवाद में फंस सकती है। रिपोर्ट्स की मानें तो आमिर पूरे जोर शोर से फिल्म की प्लानिंग कर रहे हैं। आमिर इस फिल्म को पूरे 10 साल देने वाले हैं। जल्द ही फिल्म के प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू कर दिया जाएगा, जिसके बाद फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी। आमिर खान अपनी इस ड्रीम प्रोजेक्ट की वजह से किसी और फिल्म को साइन नहीं कर रहे हैं। जाहिर है वह इसे लेकर काफी गंभीरता से प्लानिंग कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक महाभारत एक फ्रेंचाइजी होगी, जिसके अंतर्गत 5 फिल्में बनाई जाएंगी। हर फिल्म अलग-अलग निर्देशकों द्वारा बनाया जाएगा, जबकि आमिर पांचों भाग से जुड़े रहेंगे। फिलहाल तो एक आर्टिस्ट ने इन किरदारों का लुक तैयार कर दिया है और इन तस्वीरों के लिहाज से ये स्टार कास्ट परफेक्ट लग रही है। डैश आमिर खान डैश कृष्ण देवकी की आठवीं संतान जिसने अपने दुष्ट मामा कंस का वध किया था। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को कुरुक्षेत्र युद्ध के प्रारंभ में गीता उपदेश दिया था। श्री कृष्ण भगवान विष्णु के आठवें अवतार थे। ऐश्वर्या राय कमल हसन शांतनु महाभारत के एक प्रमुख पात्र हैं। वे हस्तिनापुर के महाराज प्रतीप के पुत्र थे। उनका विवाह गंगा से हुआ था, जिससे उनका देवव्रत नाम का पुत्र हुआ। यही देवव्रत आगे चलकर महाभारत के प्रमुख पात्र भीष्म के नाम से जाने गए। सत्यवती विद्या बालन शांतनु का दूसरा विवाह निषाद कन्या सत्यवती से हुआ था। इस विवाह को कराने के लिए ही देवव्रत ने राजगद्दी पर न बैठने और आजीवन कुंवारा रहने की भीष्म प्रतिज्ञा की थी, जिसके कारण उनका नाम भीष्म पड़ा। सत्यवती के चित्रांगद और विचित्र वीर्य नामक दो पुत्र थे। अजय देवगन दुर्योधन कौरवों में ज्येष्ठ, धृतराष्ट्र एवं गांधारी के एक सौ पुत्रों में सबसे बड़े। दुर्योधन की महत्वाकांक्षा ही महाभारत युद्ध का कारण था। अभिषेक बच्चन दुशासन दुर्योधन से छोटा भाई जो द्रौपदी को हस्तिनापुर राज्यसभा में बालों से पकड़कर लाया था। कुरुक्षेत्र युद्ध में भीम ने दुशासन की छाती का रक्त पिया था। ऋतिक रोशन कर्ण सूर्य देव एवं कुंती के पुत्र और पांडवों के सबसे बड़े भाई। कर्ण को दानवीर कर्ण के नाम से भी जाना जाता है। कर्ण कवच एवं कुंडल पहने हुए पैदा हुए थे और उनका दान इंद्र को किया था। कर्ण महान धनुर्धर तथा दुर्योधन का परम मित्र था। उसकी गणना कौरव सेना के साथ महारथियों में होती है। उसे दुर्योधन से अंग नाम का एक राज्य भी प्राप्त हुआ था। महाभारत युद्ध में कर्ण की मृत्यु अर्जुन के हाथों हुई। अर्जुन रामपाल युधिष्ठिर ज्येष्ठ पांडव सत्यवादी तथा धर्माचरण में निष्ठा के कारण धर्मराज नाम पड़ा। प्रभास भीम पांडवों में आयुक्रम में द्वितीय।
असाधारण शारीरिक शक्ति के स्वामी। हिडिंबा, बकासुर आदि बलशाली राक्षसों का वध किया। जरासंध नामक मगध के बलशाली सम्राट को मल्ल युद्ध में पराजित कर उसका वध किया। महाभारत के युद्ध में गदा युद्ध में दुर्योधन का वध कर युद्ध का समापन किया। फरहान अख्तर अर्जुन देवराज इंद्र द्वारा कुंती एवं पांडु का पुत्र, एक अतुलनीय धनुर्धर जिसको श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवद गीता का उपदेश दिया था। नकुल विद्युत जामवाल नकुल व सहदेव पांडवों में सबसे छोटे थे। ये अश्विन कुमार के अंश थे। सहदेव ने ही शकुनि व उसके पुत्र उलूक का वध किया था। सहदेव रणवीर सिंह पांडव, पांडु की कुंती और माद्री से संतानें। यह पांच भाई थे, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। द्रौपदी दीपिका पादुकोण द्रुपद की पुत्री जो अग्नि से प्रकट हुई थी। द्रौपदी पांचों पांडवों की अर्धांगिनी थी और उसे आज प्राचीनतम नारीवादियों में एक माना जाता है। भीष्म पिता में अमिताभ बच्चन भीष्म का नामकरण देवव्रत के नाम से हुआ था। वे शांतनु एवं गंगा के पुत्र थे। जब देवव्रत ने अपने पिता की प्रसन्नता के लिए आजीवन ब्रह्मचारी रहने का प्रण लिया, तब से उनका नाम भीष्म हो गया। रजनीकांत द्रोणाचार्य हस्तिनापुर के राजकुमारों को शस्त्र विद्या देने वाले ब्राह्मण गुरुवार। अश्वत्थामा के पिता। यह विश्व के प्रथम टेस्ट ट्यूब बेबी थे। द्रोण एक प्रकार का पात्र होता है। रेखा कुंती यदुवंशी राजा शूरसेन की पृथा नामक पुत्री थी। इस कन्या को राजा शूरसेन ने अपनी बुआ के संतानहीन लड़के कुंती भोज को गोद दे दिया था। कुंती भोज ने इस कन्या का नाम कुंती रखा। विवाह योग्य होने पर राजा कुंती भोज ने अपनी पुत्री के लिए स्वयंवर का आयोजन किया। स्वयंवर में कुंती ने राजा पांडु को वरमाला डालकर अपना पति चुना। शकुनी गुलशन ग्रोवर शकुनी गांधारी का भाई था। धृतराष्ट्र व गांधारी के विवाह के बाद शकुनी हस्तिनापुर में ही आकर बस गए। यहाँ वे कौरवों को सदैव पांडवों के विरुद्ध भड़काते रहते थे। पांडवों का अंत करने के लिए शकुनी ने कई योजनाएं बनाई, लेकिन उनकी कोई चाल सफल नहीं हो पाई।